नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। भाइयों, आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं tamilnadu premier league के नवे मुकाबले को। दोस्तों, आठ मुकाबले अभी तक इस टूर्नामेंट के खेले चुके हैं, हम पहुंच गए हैं नवे मुकाबले तक। और दोस्तों, आठों के आठों मुकाबलों में आपने हमारी टीम से एक अच्छी विनिंग की होगी, ऐसी हमें पूरी उम्मीद है। दोस्तों, आज का जो मुकाबला खेला जाना है LKK मतलब दोस्तों कोवई किंग्स और सुपर गिलीज दोनों ही टीमों के बीच में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक शानदार कॉम्बिनेशन लेकर आए हैं ग्रैंड लीग का। दोस्तों, head to head small league की तो हम बात करेंगे ही, क्योंकि दोस्तों वो तो बेस्ट टीम रहती है, लेकिन हम इस वीडियो में आपके लिए शानदार कॉम्बिनेशन लेकर आए हैं। तो सबसे पहले अपन उसी की बात दोस्तों यहाँ पर कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करें अपन इस कॉम्बिनेशन के बारे में दोस्तों, तो इस मैच की दोस्तों प्रेडिक्शन और एनालिसिस के आधार पर हमने आपको एक तरफ बेस्ट टीम निकाल कर दी है, जो कि आज के मुकाबले में बेस्ट टीम रहने वाली है। लेकिन अगर इनमें से कोई प्लेयर फेल होता है तो हमें किस प्रकार से दोस्तों इन प्लेयरों के साथ चेंजेस करने हैं, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पर दिख जाएगा जो ग्रैंड लीग प्लेयर हैं मतलब वो इन्हीं में से रहने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर आठ प्लेयर तो बेस्ट टीम के आपको देखने वाले हैं, वहीं दोस्तों ये कुछ प्लेयर और हैं, यानी सात प्लेयर ये हैं, यानी टोटल पंद्रह प्लेयरों में से आपको एक बेहतरीन ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन निकाल कर हम देने वाले हैं। मतलब दोस्तों आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, उसके आधार पर आप आसानी से समझ जाएंगे कि हमें किस प्रकार के कॉम्बिनेशन के साथ तैयार कर कर चलनी है। दोस्तों ऐसा नहीं ये बेस्ट प्लेयर हैं दोस्तों, ये आठ बेस्ट आप प्लेयर आपको हर टीम में दिख जाएंगे, खासतौर पर हेड टू हेड स्मॉल लीगों में। तो इन आठ प्लेयरों को तो लेकर चलना ही है, लेकिन ग्रैंड लीग के हिसाब से देखें तो इनमें से कौन से ऐसे प्लेयर हैं जिनके फेल होने के चांसेस बनते हैं, तो उनके आधार पर हम दोस्तों इनके साथ अल्टरनेट चेंज करने वाले हैं। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट ग्रैंड लीग की टीम यहाँ से बनकर तैयार हो जाएगी। तो सबसे पहले अपन शुरुआत करते हैं, अपन वीडियो के बारे में जानते हैं किस प्रकार के कॉम्बिनेशन को हमें तैयार करना है, इनके स्टेट्स और एनालिसिस देख लेते हैं, पिच रिपोर्ट देख लेते हैं, इससे हमारा और क्लियर हो जाएगा, खासतौर पर head to head small league की टीमों के लिए। और बाकी बात करेंगे ग्रैंड लीग के लिए किस प्रकार से प्लेयर हमारे लिए रहने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं और सबसे पहले चलते हैं अपन वेन्यू के ऊपर। दोस्तों वेन्यू की यदि यहाँ पर बात करें तो आप जानते हैं एनआरपी कॉलेज ग्राउंड में ये मुकाबले खेले जा रहे हैं। दोस्तों पिच रिपोर्ट की यदि बात करें तो आप जानते हैं दोस्तों ये पिच कैसा रहने वाला है। ये दो तरह के बॉलरों को दोस्तों सपोर्ट करने वाला है। एक आपको देखेंगे क्विक गेंदबाज जो बहुत मतलब जो बहुत तेज गेंदबाजी करते हैं, एक वो, और दूसरी बात करें दोस्तों तो स्पिन जो क्वालिटी स्पिनर गेंदबाज हैं तो वो यहाँ पर बहुत मददगार साबित होने वाले हैं। बल्लेबाजों की बात करें तो टॉप ऑर्डर को यदि छोड़ दिया जाए, यानी टॉप ऑर्डर से लेकर चार नंबर तक मान सकते हैं, बाकी इनके बाद के बल्लेबाजों को स्पिनर के सामने दिक्कत होने वाली है। लेकिन ये दिक्कत फर्स्ट इनिंग में उतनी हमें नहीं दिखेगी, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। बाकी ड्यू फैक्टर भी रहने वाला है, सब कुछ धीरे धीरे दोस्तों वीडियो में अपन कवर करने वाले हैं। बस आप वीडियो में वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि हम वहां पर ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन को तैयार इस पूरे एनालिसिस के साथ करने वाले हैं। तो ये एनालिसिस आपको समझना बहुत ज़रूरी है।
तो आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले आप बात करेंगे इस ग्राउंड पर खेले गए पुराने मैचेस के बारे में। दोस्तों आपको बता दें जो टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के स्टैटिक्स हमने निकाल कर रखे हुए हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें दोस्तों, इस ग्राउंड पर किसी प्रकार का आईपीएल मैचेस नहीं हुए हैं। वहीं दोस्तों किसी प्रकार के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस भी इस ग्राउंड पर नहीं हुए हैं। बाकी आपको बता दें बीसीसीआई जो भी मैचेस कराती है, डोमेस्टिक मैचेस कराती है, जैसे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी हुआ, रणजी ट्रॉफी हुई, तो ये भी इस ग्राउंड पर नहीं हुए हैं। ये सिर्फ और सिर्फ टी ट्वेंटी डोमेस्टिक यानी tamilnadu premier league के मुकाबले ही इस ग्राउंड पर खेले गए हैं। सबसे पहले बात करें, अब तक अट्ठावन मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं। पच्चीस मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने और तैंतीस मुकाबले ऐसे रहे हैं जो बाद में यानी कि चेस करने वाली टीम ने जीते हैं। मतलब चेस करना थोड़ा एडवांटेज यहाँ पर रहता है क्योंकि दोस्तों सेकंड इनिंग में आपको ड्यू फैक्टर देखने को मिलता है। लेकिन अब पिच की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर स्पिनरों का बोलबाला रहने वाला ही है। अब दोस्तों बात करें एवरेज स्कोर के बारे में तो 159 का एवरेज स्कोर यहाँ से निकल कर आया है। हालांकि इस ग्राउंड पर दो सौ नौ रन बने हैं जो कि दो हज़ार बाईस यानी पिछले सीजन में हमें देखने को मिले थे। वहीं 59 बने हैं दोस्तों, ये इसके पहले वाले मुकाबले में देखने को मिले थे। अब दोस्तों स्कोर की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिएगा अट्ठावन मुकाबले में से चौबीस मुकाबले ऐसे रहे हैं जो कि डेढ़ सौ से कम के स्कोर हमें देखने को मिले हैं। वहीं ग्यारह मुकाबले ऐसे रहे हैं जो डेढ़ सौ से लेकर एक सौ उनसठ के बीच में रहे हैं। अब दोस्तों इनको यदि हिसाब लगाओगे तो पैंतीस मैचेस निकल कर आते हैं, मतलब आप पूरी उम्मीद लगा सकते हैं कि आपको एक बार फिर लो स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा। हालांकि लो स्कोरिंग में ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग में जो मैच आपने देखे हैं वो एक सौ बीस के आसपास के मैचेस देखे हैं, तो ऐसा भी नहीं है कि एक सौ बीस स्कोर देखेगा, वही एक सौ चालीस के आसपास का स्कोर आपको देखने को इस मुकाबले में मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपन इस मैच से जुड़े हुए वेन्यू यानी इसके स्टैटिक्स अपन देख लेते हैं, मतलब स्कोर कार्ड देख लेते हैं। यहाँ पर देखेंगे हमें किस प्रकार के बॉलर्स को कैसे विकेट मिल रहे हैं। सबसे पहले बात करें लास्ट मुकाबले के बारे में जो कि इसके पहले जो मुकाबला खेला गया था उसकी। दोस्तों यहाँ पर एक सौ उनतीस रन बने हैं और नौ विकेट गिर गए हैं। अब नौ विकेटों में ध्यान दीजिएगा, पहली इनिंग में छः विकेट निकाले फास्ट बॉलरों ने और तीन विकेट निकाले हैं स्पिनरों ने। दूसरी इनिंग की बात करें दोस्तों तो पाँच विकेट यहाँ पर गिरे हैं, दो विकेट फिर निकाले हैं फास्ट बॉलरों ने और तीन विकेट यहाँ पर निकाले हैं स्पिनरों ने। ये तो हुई दोस्तों बॉलरों की बात। ये यदि आप यही ट्रेंड आगे देखते चले जाओगे तो हमारे लिए एक शानदार पिक ग्रैंड लीग का यहाँ से निकल कर आने वाला है, जिस पर आप कैप्टन वाइस कैप्टनसी का रिस्क लेकर चल सकते हो। एक नहीं आपको दो प्लेयर यहाँ से दिखने वाले हैं। अब बात करें पिछले साल जो मुकाबले हुए थे उनकी, तो यहाँ पर आप फिर देखिएगा एक सौ बाईस रन बने हैं और नौ विकेट गिर चुके हैं। यहाँ पर तीन ही विकेट गिरे हैं क्योंकि स्कोर कम था तो आसानी से उसको चेस कर लिया था। यहाँ पर देखिएगा पहली इनिंग में फास्ट बॉलरों ने चार विकेट, दूसरी इनिंग में स्पिनरों ने दो विकेट। अब फिर देखिएगा फास्ट बॉलरों ने यहाँ पर एक विकेट निकाला है, पर अब यहाँ पर स्पिनरों ने दो विकेट निकाले हैं। यहाँ पर देखते रहिएगा ध्यान से दोस्तों। अब बात करें इसके पहले जो मुकाबला खेला गया था दो हज़ार बाईस में, उसकी दो सौ आठ, दो सौ तीन रन बने हैं आठ विकेट के नुकसान पर, एक सौ बने हैं छः विकेट के नुकसान पर। अब यहाँ पर देखिए पहली इनिंग में फास्ट बॉलरों ने निकाले हैं छः विकेट और दूसरी इनिंग की बात करें तो फास्ट बॉलरों ने निकाले हैं तीन विकेट, मतलब नौ विकेट इन्होंने निकाल कर दे दिए हैं। अब यहाँ पर देखिएगा पहली इनिंग में तो विकेट कम गिरे हैं, लेकिन दूसरी इनिंग में यहाँ पर आपको तीन विकेट यहाँ पर दिख जाएंगे। अब आइएगा इसके पहले वाले मैच पर, तो यहाँ पर 146 बने हैं, एक सौ उनचास यहाँ पर चेज हुए हैं। पाँच विकेट पहली इनिंग में फास्ट बॉलरों ने निकाले हैं, स्पिनरों ने चार निकाले हैं। वहीं दूसरी इनिंग में विकेट नहीं मिले हैं, पर स्पिनरों ने दो विकेट यहाँ पर निकाले हैं। आगे आइएगा दोस्तों, यहाँ पर भी देखिएगा फास्ट बॉलरों ने विकेट निकाले हैं और स्पिनरों ने दूसरी दूसरी पारी में विकेट निकाल कर दिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा LKK की टीम जो कि आज मैच खेलने वाली है, इक्यावन, एक सौ इक्यावन पर आउट हो गई थी। यहाँ पर देखिएगा फास्ट बॉलरों ने यहाँ पर सात विकेट निकाल कर दिए हैं। वहीं दोस्तों स्पिनरों की बात करें तो दूसरी पारी में यहाँ पर पाँच विकेट निकाल कर दिए हैं। तो इन सब चीज़ों से क्या निकल कर आया है दोस्तों, पहली चीज़ तो फास्ट बॉलर जो क्विक गेंदबाज हैं, खास करके पहली इनिंग में, क्योंकि आपने देखे हैं पहली इनिंग के गेंदबाज आपको विकेट निकाल कर दे रहे हैं। मतलब दोस्तों पहली इनिंग के जो गेंदबाज हैं, क्विक गेंदबाज बात कर रहे हैं, राइट आर्म या लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम, दोस्तों फास्ट बॉलरों की बात कर रहे हैं, उन्होंने विकेट निकाल कर दिए हैं। तो एक तो ये पिक निकल कर आया है हमारे लिए ग्रैंड लीग में डिफरेंट पिक के तौर पर कि ये हमारा कैप्टन वाइस कैप्टन हो सकता है। वहीं दूसरी पारी की बात कर रहे हैं दोस्तों, दूसरी पारी की, तो दूसरी पारी में आप देख सकते हैं स्पिनरों ने विकेट निकाल कर दिए हैं। आप यहाँ पर देखिए दूसरी पारी में अच्छे खासे विकेट निकाल कर स्पिनर दे रहे हैं। तो ये भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं, खासतौर पर ग्रैंड लीग। यहाँ पर आप स्पिनरों को, दूसरी पारी के स्पिनरों को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। मतलब आप एक टीम का कॉम्बिनेशन ऐसा भी रख सकते हैं कि फास्ट बॉलर तो हैं ही, पहली इनिंग में जो फास्ट बॉलर बॉलिंग करने वाले उनको कैप्टन बना सकते हैं, वहीं दूसरी इनिंग के स्पिनरों को आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं। मतलब कि दोनों ही बॉलर एक तरह से ग्रैंड लीग के आपको अच्छे पिक मिले हैं, इनके हिसाब से आप टीम तैयार करते हैं। तो पहली इनिंग में जो बल्लेबाज बल्लेबाजी करेंगे उनके टॉप ऑर्डर को आप ड्रॉप कर दीजिए, क्योंकि फास्ट बॉलर विकेट निकाल रहे हैं। और दूसरी इनिंग के जो बल्लेबाज हैं टॉप ऑर्डर ले लीजिए, मतलब मिडिल ऑर्डर को कोलैप्स कर जाएगा पूरा स्पिनर। तो इस ये समझ सकते हैं लगभग यहाँ से आपको आठ से दस प्लेयर आसानी से मिल जाएंगे। बाकी आप स्टेट्स देखोगे दोस्तों तो वहाँ पर ग्रैंड लीग का और अच्छा कॉम्बिनेशन हम तैयार करके चल सकते हैं। मतलब कम टीम बनाने के बावजूद भी हम अच्छी रैंक यहाँ पर प्राप्त कर कर चल सकते हैं। यदि आप पूरी वीडियो को देख लोगे दोस्तों तो head to head small league की टीम आपकी कहीं भी नहीं गई है। एक आसान से विनिंग कह सकते हैं, एक नॉर्मल विनिंग आप कर सकते हैं, बड़ी विनिंग कर सकते हैं हेड टू हेड। और दोस्तों हम बात करते हैं अपन दोनों ही टीमों के हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में, तो ये कोई मतलब के नहीं रह जाते ये वाले रिकॉर्ड जो कि पिछले पाँच मैचों की बात कर रहे हैं, क्योंकि दोनों ही टीमों में काफ़ी प्लेयरों का चेंज हुआ है तो इसलिए बात नहीं कर रहे हैं। पर अब यहाँ पर बात करिएगा, दोनों टीमें एक तरह से कह सकते हैं मजबूत है, हालांकि CSG की टीम ज़्यादा मजबूत है। पर यदि बात करें LKK के बारे में तो लास्ट के दो मुकाबले जो इस टूर्नामेंट के खेले हैं, एक मुकाबला जीते हैं और एक मुकाबला हारे हैं। लेकिन इसके पहले यदि बात करें अपन CSG team के बारे में तो दो मैच खेले हैं और दोनों ही मुकाबलों में इन्हें जीत मिली है। एक अच्छा कॉम्बिनेशन है दोस्तों। इसके बाद अपन अब आने वाले हैं प्लेइंग इलेवन के ऊपर।
अब यहाँ से भी एकदम क्लियर हो जाएगा हमें किस प्रकार के प्लेयर्स को अपनी टीम में शामिल करना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम पहले तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि ये बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से हमने सेट किया हुआ है। इसका मतलब जो आप देख रहे हैं दोस्तों, इसका मतलब ये है कि ये इम्पैक्ट प्लेयर है, मतलब बैटिंग के टाइम ये आने वाले हैं ऊपर वाले और नीचे वाले बॉलिंग के टाइम आने वाले हैं। तो ये इम्पैक्ट प्लेयर है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लोगे तो बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से आपको टीम बनाने में बिल्कुल भी समस्या नहीं होने वाली है। एक स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। दोस्तों अब बात करें सबसे पहले अपन CSG टीम के बारे में, क्योंकि ये टीम मजबूत है, इनके बल्लेबाज काफ़ी मजबूत हैं। यहाँ पर आप देखिएगा नार एन जगदीशन दोस्तों बहुत शानदार पिक ये आपको दिखेगा। इसके अलावा दोस्तों जो प्रदोष रंजन पॉल है, ये आप कह सकते हैं फिफ्टी फिफ्टी प्लस का निशान बना देते हैं। बाकी बाबा अपराजित और संजय यादव दोस्तों, इसके अलावा आप देखेंगे हरीश कुमार, ये, ये मतलब इसकी बैटिंग चांसेस बहुत कम रहते हैं, मतलब एक आध ओवर से खेलने को मिल जाएगा, लेकिन इसके बाद के जो दो से तीन बल्लेबाज दोस्तों इनको बैटिंग का चांसेस बिल्कुल नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि आप जानते हैं बाबा अपराजित एक बड़ा प्लेयर है, आपको स्कोर कर कर ज़रूर देने वाला है। एक संजय यादव जैसे आप जानते हैं लास्ट जो सीज़न हुआ था उसके टॉप रनर रहे हैं और अभी तक ठीक ठाक परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं, लास्ट मुकाबले में नॉट आउट ही रहे थे। तो मतलब देखिएगा ये दो और एक तीन, मतलब इन तीनों में से कोई एक तो बड़ी पारी खेलने वाला है, ये तो हंड्रेड परसेंट बात सही है। मतलब जब ये बड़ी पारी खेलेंगे तो इनको मौके नहीं मिलने वाले, यानी आप यहाँ से ये समझे हैं कि इन तीन प्लेयरों को तो आपको टीम में शामिल करना ही नहीं है। अब बात करें एक दो तीन चार पाँच में से जिसके हमने सामने प्लस बना रखा है, मतलब ये है कि ये आपको कुछ टीमों में रखना है और कुछ टीमों में ड्रॉप करना है, क्योंकि दोस्तों मानते हैं पहले मैच में अठासी मारे हैं, दूसरे मैच में पच्चीस मारे हैं, लेकिन आने वाले मैचेस में आप इनसे स्कोर की उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि खेलने का तरीका उनका उस तरह का नहीं है। बाकी हेड टू हेड स्मॉल लीगों में अच्छा पिक है, लेकर चल सकते हैं। अब रही बात नारायण जगदीशन के बारे में, दो मैच इनके नाम के अनुरूप गए नहीं हैं, हालांकि ड्रीम टीम में शामिल रहे हैं पर नाम के अनुरूप नहीं गए हैं। पर अब कल का मुकाबला ऐसा है, यदि पहले बल्लेबाजी कर लेती है CSG की टीम तो निश्चित तौर पर आपको 180 का स्कोर के आसपास दिख जाएगा, इससे बड़ा भी स्कोर दिख सकता है। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों एक दो और तीन बल्लेबाज आपको बड़ा स्कोर करते हुए दिखने वाले हैं। हालांकि एक दो तीन बल्लेबाज ज़्यादा नहीं बताया दोस्तों, कम ही है ग्रैंड लीग के हिसाब से। बाकी बॉलर्स की बात अपन आगे करने वाले हैं। दोस्तों अब बात करें LKK के बारे में, तो सुरेश को इस यहाँ से आपको सिर्फ साई सुदर्शन दिखने वाले हैं, दोनों ही मैचों में शानदार परफॉर्मेंस अभी तक करते हुए आ रहे हैं। बाकी इसके अलावा दोस्तों शाहरुख खान, मतलब देखा जाए तो इनकी टीम में टॉप ऑर्डर में सिर्फ दो ही बड़े नाम हैं, बाकी सब छोटे नाम हैं, मतलब आप अल्टरनेट इनको यूज़ कर कर चल सकते हैं। बाकी दोस्तों वीडियो जैसे जैसे आगे बढ़ेगी आपको और मज़ा आने वाला है, क्योंकि हम ग्रैंड लीग का बेहतरीन कॉम्बिनेशन तैयार कर कर चलने वाले हैं। बॉलरों की तो बात अभी अपन ने की ही नहीं है, बॉलर जैसे जैसे आगे आते जाएंगे आपके लिए और भी क्लियर वीडियो होती चली जाएगी।
सबसे पहले बात करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन से। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में दोनों ही टीमें हमने यहाँ पर रखी हुई हैं। यहाँ पर आपको दिख जाएगा ये LKK की टीम है, ये CSG की। विकेट कीपिंग में दोनों सेक्शन आपको दिख रहे हैं, तो दोनों ही सेक्शन में टोटल चार प्लेयर हैं। तो इनकी हम बात करने वाले हैं किस प्रकार से आपको लेना है, कैसे छोड़ना है। अब बात करें सुरेश कुमार के बारे में, जो टीम के लिए ओपन करने आते हैं, सत्रह मैचेस खेले हैं, इनका एवरेज चालीस का है। और बात करें पिछले दोनों मुकाबलों के बारे में तो लास्ट मुकाबले में तैंतीस बनाए हैं, इसके पहले ग्यारह बनाए हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ से क्लियर है, इसको आपको टीम में शामिल इसलिए करना है, देखिएगा, क्योंकि 2022 में मात्र एक मैच ऐसा था जहाँ पर पाँच रन हुए थे, लेकिन इसके पहले की पांच पारी आप देखिएगा क्या बड़े-बड़े स्कोर इन्होंने किए हैं, मतलब कि ड्रीम टीम में तो ये शामिल रहने ही वाले हैं। तो इसे आप टीम में शामिल जरूर करिएगा, कोशिश करिएगा हेड टू हेड स्मॉल टीमों में भी आप जगह दे सको। अब बात करेंगे राम अरविंद के बारे में, नंबर चार पर बल्लेबाजी करने आते हैं, नया प्लेयर है, डेब्यू कर रहा है दोस्तों। और दोस्तों LKK की टीम है तो थोड़ा कोलैप्स ये कर सकते हैं, हेड टू हेड का प्लेयर नहीं है। ग्रैंड लीग में आप कैसे ट्राई करेंगे ये हम आगे समझेंगे जब हम ग्रैंड लीग, ग्रैंड लीग की टीम बनाएंगे। बस आप नाम याद रखिएगा, इसका नाम राम अरविंद है, चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने आ रहा है। विकेट कीपिंग सेक्शन में चलते हैं, नारायण जगदीशन के बारे में बात कर ली है हमने, अभी स्टार्टिंग में की है। तो यहाँ पर पैंतीस और तेरह का स्कोर इन्होंने किया है। आने वाले मैचेस में आपको अच्छे खासे सत्तर साठ रन इनके बल्ले से दिखने वाले हैं दोस्तों। ये कहता है प्रेडिक्शन, क्योंकि हमने इनके पुराने रिकॉर्ड्स देखे हैं, ये आपको स्कोर कर कर दे सकते हैं। अब बात करें आईपीएल में इतना मौका इनको नहीं मिला है और बड़ा मंच है, इसलिए दोस्तों थोड़े कह सकते हैं छः मैचों में तीन बार थोड़ी बहुत बड़ी बारी आई हैं। बाकी दो हज़ार बाईस में इनके बल्ले से ठीक ठाक स्कोर भी हमें देखने को मिला है। और दोस्तों अब एक्सपीरियंस ज़्यादा हो गया है, एक साल, एक साल का एक्सपीरियंस बढ़ा है, इसलिए दोस्तों हम इस पर थोड़ा बहुत दाव लगाने की कह रहे हैं। आप ग्रैंड लीग में इस पर दाव लगाकर चल सकते हैं। अब बात करें प्रदोष रंजन पॉल के बारे में, तो पहले मुकाबले में शानदार अठासी किए हैं, दूसरे मुकाबले में पच्चीस किए हैं। बाकी दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में तीन बड़ी पारियाँ आई हैं, टोटल चार मुकाबले खेले थे, एक बार जीरो पर हुए हैं। दो हज़ार बाईस में एक भी बड़ी पारी नहीं आई है, यानी उम्मीद यही है दोस्तों इनके साथ सिक्सटी फोर्टी कह सकते हैं, यानी सिक्सटी परसेंट इनके फेल होने के चांस हैं और फोर्टी परसेंट इनके पास होने के चांसेस हैं। आपको हेड टू हेड स्मॉल लीगों में ये आपको अच्छे खासे परसेंटेज में दिखने वाला है, लेकिन आप थोड़ी बहुत रिस्क चाहते हैं तो इसको ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। यदि CSG की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तब तो आपको ड्रॉप जरूर करना है, क्योंकि यहाँ पर फास्ट बॉलरों का बोलबाला रहने वाला है, तो ये थोड़े कोलैप्स उस टाइम पे कर जाएंगे। अब आ गए हैं बल्लेबाजी सेक्शन पर। चार प्लेयर आपको इस टीम से दिखेंगे और बाकी बचे हुए चार प्लेयर आपको इस टीम से दिख रहे हैं। सबसे पहले बात करें अपन LKK की टीम से, तो बी सचिन दोनों ही मैचों में फ्लॉप रहे हैं, बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं। कैसे मालूम चल रहा है आप देख सकते हैं, छः बॉल खेली हैं, दो रन बनाए हैं, सात बॉल खेली हैं, जीरो रन बनाए हैं। हो भी सकता है टीम इनको चेंज कर दे, लेकिन अभी कोई ऐसा सूचना नहीं है। तो फिर भी यदि बात करें तो इसको तो आपको ड्रॉप कर कर चलना ही है। आप बहुत ज़्यादा टीम बनाते हैं तो वहीं इनको लीजिएगा, बाकी आप पाँच छः टीम बनाते हैं तो इसको ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। अब बात करेंगे साई सुदर्शन के बारे में। बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा ऑप्शन है कैप्टन और वाइस कैप्टनसी का, क्योंकि दोनों मैच इन्होंने खेले हैं और दोनों ही मैचों में ये आउट नहीं हुए हैं। आउट हो नहीं हुए मतलब किसी बॉलर के द्वारा आउट नहीं हुए हैं, दोनों ही मैचों में ये रन आउट हुए हैं। वो भी कब? लास्ट के ओवर में, जब जब ज़्यादा रनों की मतलब ज़्यादा भागदौड़ मचती है उस टाइम पर ये आउट हुए हैं, बाकी बॉलर इनको आउट नहीं कर पाए हैं। और आईपीएल का सीजन शानदार रहा है, बड़े मंच पर इन्होंने स्कोर किया है। टीएनपीएल में लास्ट सीजन बहुत शानदार रहा है, कह सकते हैं दो साल इनके लाजवाब निकले हैं, तो बहुत शानदार पिक कैप्टन वाइस कैप्टनसी का ये प्लेयर रहने वाला है। अब बात करें एम शाहरुख खान के बारे में, तो हेड टू हेड स्मॉल लीगों में आप इन्हें कैप्टन ना बनाइएगा, क्योंकि बात करें बैटिंग ऑर्डर पाँचवें नंबर पर आता है, पहले मुकाबले में नंबर सात पर ये बैटिंग करने आए थे, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। और बॉलिंग में दोस्तों इतना बड़ा बॉलर नहीं है कि आप इनसे तीन से चार विकेट की उम्मीद कर सकें। पहले मुकाबले में तीन निकाले हैं वो बात अलग है, लेकिन दूसरे मुकाबले में देखिए मात्र दो ओवर किए हैं, एक विकेट निकाल कर दिया है। यानी कह, कह सकते हैं बल्लेबाजी में आप उम्मीद इनसे थोड़ी बहुत कर सकते हैं, वो भी आप तीस से पैंतीस रन की उम्मीद कर सकते हैं, ज़्यादा उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो टीम में सिर्फ शामिल करना है आपको, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाना है। ये बात हुई थी हेड टू हेड की ग्रैंड लीग में। तो दोस्तों ऑप्शन खुले रहते हैं, वहाँ पर आप बना सकते हैं। पच्चीस सत्रह किया है, बेस्ट ऑप्शन है, टीम में आपको लेकर चलना ही है। अब बात करेंगे यू मुखिलेश के बारे में, सातवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं दोस्तों। और आपको बता दें जो ये LKK की टीम है, हाँ जैसा हमने बताया था, दो ही बड़े नाम हैं इसमें, साई सुदर्शन और एम शाहरुख खान। बाकी और जो प्लेयर हैं नाम छोटे हैं, मतलब दोस्तों इसकी इसलिए बैटिंग आ रही है। तैंतीस और पंद्रह का स्कोर इन्होंने दो मैच में किया है। बाकी बात करें एक एक ओवर किए हैं, पहले मैच में विकेट निकाल कर दिया है। अब ये अभी के लिए छोड़कर चल रहे हैं, मतलब एक तरह से अपन इसे पेंडिंग में रख रहे हैं, आगे यदि इसकी जगह बनती है तो लेंगे, बाकी इनसे अच्छे प्लेयर मिलेंगे तो उन्हें ही लेकर चलना पड़ेगा। अब बात करेंगे अपन CSG टीम के बारे में। संजय यादव बहुत बड़ा नाम है, क्योंकि 2022 का टॉप रनर ये रहा था, कह सकते हैं आईपीएल के हिसाब से ऑरेंज कैप इनके पास थी। और रनों की बात नहीं करेंगे, जब ऑरेंज कैप रख रहे हैं, शानदार फॉर्म में ये रहे हैं। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में भी दोस्तों ठीक ठाक ऑलराउंडर परफॉर्मेंस किया है, 2022 में तो लाजवाब परफॉर्मेंस इनका रहा है। अब ध्यान दीजिएगा, लास्ट मुकाबले में इन्होंने बॉलिंग की है, पहले मुकाबले में नहीं की थी, जैसा कि हमने पहले मैच में प्रेडिक्शन दे दिया था, क्योंकि उस टाइम पर दोस्तों इनकी पहली बैटिंग मतलब कह सकते हैं इनके पास बॉलर्स की संख्या ज़्यादा थी, अब इन्होंने बॉलर की संख्या थोड़ी कम की है, तो ऐसे में अब ये बॉलिंग करने वाले हैं। लास्ट मैचों में दो ओवर किए, विकेट नहीं मिला है, कोई बात नहीं, पर आने वाले मैचेस में ये आपको एक बार फिर दो से तीन ओवर कर कर देने वाले हैं। और ऐसे में हम एक विकेट की उम्मीद इनसे करते हैं, एक विकेट ये लेते हैं तो दोस्तों रन जो आपको दिख रहे हैं ना, ये आगे चलने वाले मैचेस में और बड़े होने वाले हैं। इकतीस हुए हैं नॉट आउट, बाईस हुए हैं पिछले मुकाबले में। दोस्तों इसके बाद इनके रन काफ़ी बड़े होने वाले हैं, मतलब पचास साठ सत्तर की उम्मीद आप इनसे आसानी से कर सकते हैं।
Best option head to head small लीगों में कैप्टन वाइस कैप्टनसी का ये प्लेयर रहने वाला है। दोस्तों आगे बाबा अपराजित आने वाले हैं तो वो तो कैप्टन रहने ही वाले हैं, बाकी वाइस कैप्टन में संजय यादव और साई सुदर्शन रहने वाले हैं। हेड टू हेड स्मॉल लीगों की बात हम अभी कर रहे हैं। अब बात करेंगे राजगोपाल सतीश के बारे में। दोस्तों फोर्थ डाउन बैटिंग करने आते हैं, मतलब नंबर छः पर। दोस्तों यहाँ पर एक बात ध्यान दीजिएगा, अभी तक इनकी बैटिंग आई है एक बार, पर लास्ट मुकाबले में बैटिंग नहीं आई है। ऐसे में आप इनको ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। कब? जब CSG की टीम बाद में बैटिंग करती है। जैसा हमने आपको बताया है दोस्तों, CSG लगभग कभी भी बैटिंग कर ले, इनके विकेट ज़्यादा नहीं गिरेंगे, तो इसलिए आपको LKK बॉलर्स भी कम लेना है। खास करके कब? जब आपको सेकंड इनिंग में LKK की बॉलिंग दिख जाए। पहली इनिंग में करती है तो एक उम्मीद लगा सकते हैं कि थोड़े बहुत विकेट गिर जाएंगे, बाकी दूसरी मतलब इनिंग में उम्मीद नहीं लगा सकते। इनके पास टॉप ऑर्डर बहुत शानदार है, आपको रन कर कर देने ही वाला है। तो इन बल्लेबाजों को आप बिल्कुल मत देखिएगा। शशिदेव हैं, दो में एक दो मैच खेले हैं, एक मैच में बैटिंग आई, एक में नहीं आई है। ऐसा ही सतीश के साथ भी हुआ है, ऐसे ही नीचे वाले बल्लेबाजों का होने वाला है। ऑलराउंडर्स पर आ गए हैं। सबसे पहले LKK के बल्लेबाज की बात करें तो एल किरण आकाश दोनों ही मुकाबलों में बैटिंग का मौका नहीं मिला है, बॉलिंग की है और दोनों ही मुकाबलों में एक एक विकेट निकाल कर दिया है। ठीक ठाक बॉलर हैं, निश्चित तौर पर ये इम्पैक्ट आज के मुकाबले में होने वाले हैं ग्रैंड लीग के हिसाब से। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी ये करते हैं और ये दोस्तों 2022 में ऐसा इन्होंने कर कर भी दिखाया है। मतलब ये है कि ये एक अच्छा पिक है ग्रैंड लीग के हिसाब से कैप्टन वाइस कैप्टनसी का। वहीं यदि बात करें अपन के गौतम थमाराई का थमाराई के बारे में, तो लास्ट के दोनों मुकाबले में दो दो विकेट निका-, दो दो ओवर फेंके हैं, एक एक विकेट निकाल कर दिया है। अब आज के मैच में इनसे तीन ओवर की पूरी उम्मीद है और ऐसे में इनके विकेटों की संख्या भी बढ़ सकती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। हालांकि कैप्टन वाइस कैप्टनसी का उतना प्रबल दावेदार ये प्लेयर नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन में CSG के अपन बात कर रहे हैं तो बाबा अपराजित बहुत बड़ा नाम रहने वाला है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी का प्रबल दावेदार, क्योंकि बॉलिंग और बैटिंग में परफॉर्मेंस लगातार कर रहा है। तो इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि ये तो ये तो आपको लगभग 50 से 60% लोगों का कैप्टन और वाइस कैप्टन दिख जाएगा। ये dream11 पर टीम बनाते हैं तो वहाँ पर 50 से 60% कैप्टनसी का ऑप्शन ये आपको दिख जाएगा। अब बात करेंगे एस हरीश कुमार के बारे में, तो दोस्तों राइट हैंड बैटिंग करते हैं, राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी भी करते हैं। तो दोस्तों थोड़ा बहुत यदि कॉलअप्स होता है, वो भी एक आध प्लेयर की हम बात कर रहे हैं, तो इनकी बैटिंग के चांस बनते हैं, मतलब 17, 18, 19, 20, चार ओवर में इनकी बैटिंग आ सकती है। तो वहाँ पर 15 से 20 का स्कोर की उम्मीद करते हैं और ऐसा कुछ ये पहले भी कर कर दिखाए है, मतलब जब भी इनको मौका मिल रहा है थोड़ा बहुत स्कोर ये कर कर दे देंगे। पर बॉलिंग पर ध्यान दीजिएगा, दो और तीन विकेट निकाल कर दिए हैं, तीन विकेट दो मैचों में निकाल चुके हैं, क्योंकि राइट आर्म फास्ट मीडियम गेंदबाजी करते हैं। डेथ ओवर्स में से आप मतलब टीम इनका यूज़ करती है, बैटिंग में भी डेथ ओवर्स में और दोस्तों बॉलिंग में भी डेथ ओवर्स में, इसलिए विकेटों की संख्या इनकी ज़्यादा हो जाती है। तो एक ये भी डिफरेंट पिक कैप्टन वाइस कैप्टनसी का होने वाला है। यदि आप इसे कैप्टन बनाते हैं और ये परफॉर्मेंस करता है तो आप पहले ही बहुत आगे निकल जाओगे, क्योंकि दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टनसी के चार से पाँच ऑप्शन आज के मुकाबले में रहने वाले हैं।
जिनमें उनका नाम नहीं था। अब बात करेंगे दोस्तों बॉलर्स के बारे में। राइट टाइम मीडियम गेंदबाज हम उठाने वाले हैं। एम मोहम्मद की बात करेंगे, तीन विकेट निकाल कर दिए हैं, बहुत अच्छा पिक है। पहली इनिंग में यदि गेंदबाजी करता है तो बहुत शानदार पिक है, आप ड्रॉप नहीं कर सकते और लगभग हर मुकाबले में विकेट निकाल कर ये दे रहा है। अब बात करेंगे स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज की। दोस्तों एक ये प्लेयर है और आगे बात करेंगे दोस्तों दूसरी टीम के स्पिनर की, कहाँ गया ये सिलम्बरसन और ये सिद्धार्थ, ये दोनों ही प्लेयर एक हिसाब से कह सकते हैं बराबर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिएगा दोनों ही बॉलरों ने चार चार ओवर कवर किए हैं और दोनों ही बॉलरों को मात्र सिलम सिलम्बरसन को एक विकेट मिला है, बाकी सिद्धार्थ को यहाँ पर विकेट नहीं मिले हैं। पर ध्यान दीजिएगा दोनों ही बॉलरों ने चार चार ओवर कवर किए हैं, मुख्य गेंदबाज की सूची में ये आते हैं, अभी तक विकेट नहीं मिले हैं, सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज इनका कम रहने वाला है। अब देखिएगा दूसरी इनिंग में यदि इन दोनों में से कोई भी गेंदबाज गेंदबाजी करता है तो वहाँ पर बहुत अच्छा ऑप्शन टीम में शामिल करने का रहने वाला है, मतलब दोनों में से एक को आपको टीम में रखना ही है, ये बात ध्यान रखिएगा। सेकंड इनिंग में हम ट्राई कर कर चलने वाले हैं। दोस्तों अब बात करें अपन इसके बाद सुब्रमण्यम के बारे में, लेग ब्रेक गेंदबाजी करते हैं तो एक विकेट की उम्मीद 100% लेग ब्रेक गेंदबाजी से की जाती है, क्योंकि आप चहल से उम्मीद करते हो एक विकेट की, आप एडम जैम्पा से उम्मीद करते हो विकेट की, आप राशिद खान से उम्मीद करते हो, क्योंकि ये तीनों बॉलर लेग ब्रेक गेंदबाजी करते हैं। और यहाँ पर दोस्तों आपको ये प्लेयर भी लेग ब्रेक गेंदबाजी कर कर देने वाला है। ज़्यादातर उम्मीद इनसे की जाती है कि लेग बिफोर ये करते हैं, मतलब लेग एल डब्ल्यू आउट करते हैं, इसका मतलब ये है कि इनको पॉइंट ज़्यादा मिलते हैं। तो मतलब ड्रीम टीम में ये शामिल रहने वाले हैं। इस प्रकार के प्लेयर को आप ड्रॉप मत करिएगा, टीम में लेकर चलिएगा। अब पीर विद्युत पिछले मुकाबले में इंटर हुए थे, ना बैटिंग दिए ना बॉलिंग दिए, पे फालतू इसको खिला लिए बेचारे को। अब बात करेंगे रामालिंगम रोहित के बारे में। राइट टाइम मीडियम गेंदबाजी करते हैं, दोनों ही मैचों में विकेट इनको नहीं मिले हैं। और दूसरी बात दोस्तों इनके ओवर भी कवर पूरे नहीं करा रहे हैं। हालांकि 2022 में भी आप देखें तो एक भी मैच इन्होंने नहीं खेला है, डायरेक्ट 2023 में खेल रहे हैं, इसलिए भी ड्रॉप करने का कारण बनता है, तो इसको आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। इसके बारे में जो पहले बताया सेम का सेम इसके साथ सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए slow left arm orthodox Rahil Shah, दोस्तों ये थोड़े एक्सपीरियंस्ड प्लेयर हैं और आप इनसे निश्चित तौर पर एक से दो विकेट की उम्मीद कर सकते हैं। और दूसरी पारी में गेंदबाजी करेंगे तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन ये रहने वाला है। बाकी दोस्तों एम बिरोज एम बिजू अरुल, हालांकि पहले मुकाबले में दो विकेट निकाले हैं, लेकिन हर बार ये चमत्कार हमें देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि लास्ट मुकाबले में एक ओवर फेंका है और ऐसे ही एक से दो ओवर ही फेंकने वाले हैं, हर मैच में चमत्कार हमें देखने को नहीं मिलेगा। रॉकी भास्कर की बात करें, पहले मुकाबले में दो विकेट दो ओवर फेंकने के बाद और दो ओवर फेंकने के बाद कोई विकेट नहीं, ये दोनों ही प्लेयर पहले मैच में चमत्कारिक साबित हुए थे, पर आगे आपको ऐसा नहीं दिखेगा।
अब आते हैं हम हमारे कॉम्बिनेशन के ऊपर। दोस्तों पहली चीज़ तो ये कि किसी भी प्रकार की अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिलेगा, बड़ी आसानी से आप वहाँ से हमसे जुड़ जाएंगे, क्योंकि फाइनल टीम टॉस के बाद ही हम तैयार करते हैं और टॉस के हिसाब से तैयार करते हैं। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, बड़ी आसानी से आप वहाँ से हमसे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे, क्योंकि दोस्तों यही एक ऐसा माध्यम है जो तुरंत मैच के आधे घंटे पहले जुड़ने का सीधा माध्यम है, तो यहाँ से आप जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो अब देखते हैं अपन किस प्रकार के कॉम्बिनेशन को तैयार कर कर चल रहे हैं। दोस्तों देखिए, सबसे पहले बात करेंगे विकेट कीपरिंग की। दोस्तों यहाँ पर आपको जगदीशन दिख रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज में इनका सिलेक्शन होने वाला है। अब दोस्तों बेस्ट टीम मतलब हेड टू हेड की बात करें तो हर बंदा इसको लेने वाला है। जो रिस्क लेता है उसकी बात अलग है, क्योंकि रिस्क तो ग्रैंड लीग में ली जाती है, हेड टू हेड में रिस्क नहीं ली जाती है। अब हेड टू हेड की छोड़ रहे हैं अपन, सब छोड़ दो head to head, grand league की बात कर रहे हैं। नाथन जगदीशन को सब ने ले रखा है, यदि इसको आप ड्रॉप करते हो तो ये दो प्लेयर आपके लिए अच्छा पिक साबित होने वाले हैं। दोस्तों दोनों ही प्लेयर आपको लगभग लगभग बराबर स्कोर कर कर देने वाले हैं, इस बात से आप बेफिक्र रहिएगा। अब दोस्तों बात करें, ये एक प्लेयर है जो कॉलअप्स यदि करता है तो इन दोनों में से आप एक और दो प्लेयरों को टीम में शामिल कर सकते हैं। अब हम ये नहीं कह रहे हैं कि ग्रैंड लीग के हम एक ही टीम बता रहे हैं दोस्तों, किसी टीम में आप इसे लीजिएगा, किसी टीम में इसे लीजिएगा और एक टीम में इन दोनों को लीजिएगा, तो तीन टीम आसानी से बन जाएंगी इन दोनों को ले, इन तीनों को। और इसको तो आप बेस्ट टीम लेकर चल ही रहे हो, तो ये तो आपको लेकर चलना है। अब यहाँ से देखिए, ये आपका पक्का प्लेयर है, ये आपका पक्का प्लेयर है, मतलब बॉलिंग भी करेंगे बैटिंग भी करेंगे, ठीक है। अब बात करें सुदर्शन के बारे में दोस्तों, दो मैच हो चुके हैं, अपन मानते हैं अच्छा प्लेयर है, अच्छा स्कोर कर रहा है, पर ग्रैंड लीग के हिसाब से देखें यदि ये विकेट देता है, चूँकि दे भी सकता है, क्योंकि पहली बैटिंग अगर ये करते हैं तो ऐसे में जल्दी विकेट गिरने के चांस है, तो वहाँ पर यदि ये विकेट देता है तो हंड्रेड परसेंट इसके चांस बनने वाले हैं टीम में बैटिंग करने के। बॉलिंग ये करता ही है, तो मतलब इसके स्थान पर आप इसको रखकर चल सकते हैं, बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। आपने देखा है बैटिंग ऑर्डर ज़्यादा नीचे नहीं है, इनका नंबर आ जाएगा, आराम से टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। अब बात करें ऑलराउंडर सेक्शन से, तो बाबा अपराजित जो आपको दिख रहे हैं दोस्तों, ये तो चलने ही वाले हैं, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों में इनका परफॉर्मेंस होने वाला है। और दोस्तों ऐसा ही एच एस कुमार के बारे में बात करें, ये दोनों होने वाले हैं। अब देखिए एक ऑप्शन मिलता है, आप इसको ड्रॉप कर रहे हैं मान के चलो, तो आपके लिए यहाँ से एल के आकाश, जो कि यदि पहली बॉल बैटिंग पहली बॉलिंग करते हैं, एल के आकाश जो कि फास्ट बॉलर हैं, विकेट निकाले हैं दोनों मैचों में, तो इनकी एंट्री आसानी से हो रही है। इनको वैसे तो लेकर चलना ही है, क्योंकि ये आपको मात्र और मात्र आठ प्लेयर दिख रहे हैं।
आठ, मतलब इनमें से आपको तीन तो लेकर चलना ही है। बचे कितने से हैं? चार प्लेयर। चार प्लेयर को अल्टरनेट हम सेंड कर रहे हैं, देख रहे हैं कैसा कहाँ पे कौन जाता है, तो इसकी एंट्री आसानी से हो सकती है। अब ये अभी ऑप्शनल में रख सकते हैं। अब बात करें यहाँ से कोई विकेट कीपर एक हटता है तो इसकी जगह बनती है, बाकी इसे हटा गए हो तो इसको जो एडजस्ट करते रहिएगा, तो एक बेस्ट कॉम्बिनेशन तैयार कर कर चल सकते हैं। राहिल शाह आपको लेकर चलना है, विकेट निकालता है। यहाँ से आपको सिद्धार्थ या सिलाबरम, इन दोनों में से कोई एक लेकर चलना है। ये सब चीज़ें बता रहे हैं कम टीम बनाते हो तब, तो इन दोनों में से आपको किसी एक को लेकर चलना है। जो भी बाद में गेंदबाजी करता है वहाँ पर अच्छा पिक ये होने वाला है। हालांकि ऐसा नहीं है तो आप दो एक, एक आध टीम में ऐसा भी कर सकते हैं कि दोनों में से जो पहले गेंदबाजी करता है उसे टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं, बाद की गेंदबाजी में आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। बाकी अब बात करें एम मोहम्मद के बारे में, इतना अच्छा पिक ये नहीं है, हमने बेस्ट टीम में दिया है, लेकिन कह सकते हैं आप आसानी से ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। तो इनके स्थान पर आप इसको शामिल कर कर चल सकते हैं, मतलब इन दोनों को टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। इस तरह से आप आसानी से छः टीम तैयार कर कर चल सकते हैं। और दोस्तों अभी बहुत टाइम है, छः टीम आप आसानी से बना लो। तो इसके बाद दोस्तों ग्रैंड लीग में आपके हंड्रेड परसेंट टॉप रैंक आने वाली है। अब दोस्तों बात करते हैं अपन यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन-कौन से अच्छे ऑप्शन हमारे लिए रहने वाले हैं। तो एक सेकंड लग रहा है दोस्तों मिटाने में। सबसे पहले बात करेंगे सबसे बड़ा ऑप्शन, सबसे बड़ा ऑप्शन बाबा अपराजित, दूस-, दूसरा ऑप्शन दोस्तों कह सकते हैं संजय यादव मानो या साई सुदर्शन। ये तीन आपके बड़े ऑप्शन रहने वाले हैं दोस्तों। इसको मैं नहीं मानता शाहरुख खान को, लेकिन फिर भी ग्रैंड लीग में आप मानकर चल सकते हैं। एक, एक दो तीन ऑप्शन हो गए हैं। मैं जाऊंगा नाथन जगदीशन के पास, चौथे नंबर के ऑप्शन रहने वाले हैं। अब यहाँ से बॉलरों में आप देखिएगा एल के आकाश नंबर पाँच और इसके बाद दोस्तों ऊपर से आपका सुरेश कुमार, क्योंकि इनके पुराने रिकॉर्ड्स देखे हैं काफ़ी अच्छे हैं। बाकी दोस्तों बॉलिंग में ये मतलब हम किसे कप्तान बनाएंगे, अ, क्या कहते हैं सेकंड इनिंग में, तो एक दो और तीन, मतलब जो बाद में गेंदबाजी करेगा इन तीनों में से एक अच्छा ऑप्शन वो भी रहने वाला है। तो ये आपके निकल कर आए हैं छः से सात ऑप्शन कैप्टन वाइस कैप्टनसी के, और ऐसा नहीं है कोई भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी को ऑप्शन यहाँ पर ख़राब दिया है। दोस्तों अब आपको बताइए, वीडियो यदि पसंद आती है और निश्चित तौर पर वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। इसके बाद टेलीग्राम चैनल जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।